हेलो स्टूडेंट्स, आज हम B A B S C two semester three की एक बुक हमने स्टार्ट की हुई है एडवांस Calculus, जिसका आज हम चैप्टर नंबर टू स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर नंबर टू का नाम है The Derivative and Mean Value Theorems. First lecture है आज हमारा इस चैप्टर का, जिसमें आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा डेरिवेटिव बाय चेन रूल। ये आप पहले भी वैसे टॉपिक पढ़ चुके हो पिछली क्लासेस में, एक बार हम फिर से देख रहे हैं। इस टॉपिक में हमारे पास क्या है कि अगर हमें y function दिया हुआ है u का और u हमें फंक्शन दिया हुआ है x का, और क्या क्या गिवन है हमारे पास, और अगर dy by du exist करे और du by dx अगर एग्जिस्ट करते हैं तो हमारे पास dy by dx भी एग्जिस्ट करेगा। और वो कैसे एग्जिस्ट करेगा, वो निकालने का आपका फॉर्मूला क्या रहेगा, वो फॉर्मूला आपका रहेगा dy by dx is equals to, अब पहले y किसका फंक्शन है, u का फंक्शन है, तो it means y का डेरिवेटिव पहले u के रिस्पेक्ट में होगा, dy by du, और u आगे किसका फंक्शन है, x का फंक्शन है, तो u का डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में जाएगा, x के रिस्पेक्ट में, du by dx। तो ये हमारे पास फॉर्मूला हो जाएगा किसका, dy by dx का। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि y u का फंक्शन है, u आगे सीधा ही x का फंक्शन दिया हुआ हो। हमारे पास ऐसे भी हो सकता है कि y हमारे पास किस किसका फंक्शन है, u का फंक्शन है, और u हमें फंक्शन दिया हुआ हो v का, और v आगे फंक्शन किसका दिया हुआ हो, x का। तो आपका डेरिवेटिव, y का डेरिवेटिव अगर आपको x के रिस्पेक्ट में निकालना हो तो कैसे निकलेगा हमारे पास, पहले y किसका फंक्शन है, u का फंक्शन है, तो y का डेरिवेटिव पहले u के रिस्पेक्ट में, अब u किसका फंक्शन है, v का फंक्शन है, तो u का डेरिवेटिव v के रिस्पेक्ट में du by dv, और v आगे किसका फंक्शन है, x का फंक्शन है, तो v का derivative with respect to x। ये आपका फाइनली निकल जाएगा dy by dx। बिल्कुल यही रूल आपके फॉलो होंगे जब आप चेन रूल के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करोगे। अब इस चेन रूल के रिस्पेक्ट में हमारे पास कुछ इस पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं, न्यूमेरिकल हैं, वो एक बार देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जांपल हमारे पास क्या है, डिफ्रेंशिएट करना है आपको किसे, x square plus x raise to the power four with respect to x. X के रिस्पेक्ट में इसे डिफ्रेंशिएट करना है। तो हम क्या करेंगे, हम मान लेते हैं कि हमारे पास गिवन क्या है, ये है y के equal, y is equals to x square plus x raise to the power four. और क्या मान लेते हैं कि x square plus x किसके इक्वल है, u के इक्वल है। It means y क्या दिया हुआ हमें, u raise to the power four. हमें इट निकालना क्या है, इसका डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में निकालना है। It means y का डेरिवेटिव आपको किसके रिस्पेक्ट में निकालना है, x के रिस्पेक्ट में। तो कैसे निकलेगा, चेन रूल अप्लाई हो जाएगा यहाँ पे। Y किसका फंक्शन है, u का, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, y का डेरिवेटिव पहले u के रिस्पेक्ट में इंटू u किसका फंक्शन है आगे, x का, तो du by D x आ जाएगा। Y का जब u के रिस्पेक्ट में निकालोगे क्या आ जाएगा, फोर you cube, और u का x के रिस्पेक्ट में क्या आ जाएगा, टू एक्स प्लस वन। अब u की वापस से वैल्यू पुट कर दो, हमारे पास क्या बनेगा, four times x square plus x raise to the power three two x plus one. बिल्कुल सिंपल है, ये आपका आंसर आ जाएगा। इसी के जैसे कुछ और क्वेश्चंस है वो एक बार देख लेते हैं। सेकंड एग्जांपल हमारे पास क्या है, डिफ्रेंशिएट करना है आपको three plus four x by two minus x raise to the power two with respect to x. Simple, बिल्कुल सेम आपका मेथड रहेगा। सबसे पहले आप एज्यूम कर लो कि इसे आप क्या मान के चल रहे हो, हमने मान लिया कि ये किसके इक्वल है, y के इक्वल है। y is equals to three plus four x by two minus x whole square, और u हम किसे मान लेते हैं, three plus four x by two plus x. तो हमारे पास y क्या बन जाएगा, u square बन जाएगा। अब मुझे dy by D x निकालना है, तो y किसका फंक्शन है, पहले u का फंक्शन है, तो dy by d u into u किसका फंक्शन है, x का, d u by d x क्या बन जाएगा, y का डेरिवेटिव u के रिस्पेक्ट में two times u into u का x के रिस्पेक्ट में u by we का फॉर्मूला लग जाएगा, टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर, फिर two plus x as it is, three plus four x का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में four minus three plus four x as it is, two plus x का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा x के रिस्पेक्ट में वन। तो ये सिंप्लीफाई करके आपका बनेगा two times three plus four x by two plus x, u की वैल्यू हमने पुट कर दी है यहाँ, और ये क्या बन जाएगा टू प्लस एक्स का square eight plus four x minus three minus four x, ये बन जाएगा आपका फाइव आ जाएगा यहाँ से। तो सिंप्लीफाई करके आपका ये क्या बन जाएगा, Three plus four x by two minus x raise to the power three. अच्छा, यहाँ पे मिस्टेक मेरी क्या हो गई, यहाँ पे माइनस चल रहा था, मैंने बाय मिस्टेक प्लस लिख दिया, ये माइनस है, ये माइनस है, ये माइनस है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस वन, तो ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस ये प्लस, हमारे पास ये क्या बच जाएगा ऊपर साथ में eleven, eight plus three eleven, eleven two ज़ा ट्वेंटी टू। ये आपका बिल्कुल सिंपल है, आंसर आ जाएगा। इसी के जैसा एक और क्वेश्चन है हमारे पास, थर्ड क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स हमारे पास क्या है। थर्ड एग्जाम्पल है हमारे पास root one plus x square को आपको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। तो कैसे करेंगे, पहले हम y मान लेंगे किसको, root one plus x square को, मीन्स इसको लिख सकते हैं one plus x square raise to the power one by two, और u हम किसको मान लेते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर को। तो हमारे पास ये क्या बन जाएगा, y is equals to u raise to the power one by two, d y by d x क्या बन जाएगा, d y by d u into d u by d x. तो d y by d x किसके इक्वल आ जाएगा, d y by d u क्या बनेगा हमारे पास, one by two u raise to the power one by two, और d u by d x क्या बनेगा हमारे पास, टू एक्स। तो ये आपके पास टू से टू कैंसिल बन जाएगा एक्स बाय you क्या है हमारे पास one plus x square raise to the power one by two. Simple है बिल्कुल। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, y हमें क्या दिया हुआ है, v cube plus two v square plus five, v दिया हुआ है हमें थ्री you plus one और u दिया हुआ है नाइन एक्स प्लस वन। आपको निकालना क्या है, d y by d x. तो सबसे पहले d y by d x निकालना है ना, y किसका फंक्शन है, v का, तो y का डेरिवेटिव पहले किसके रिस्पेक्ट में जाएगा, v के रिस्पेक्ट में, d y by d v। अब v किसका फंक्शन है, u का, तो v का डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में जाएगा, u के रिस्पेक्ट में, d v by d u। और अब u किसका फंक्शन है, x का, तो ये हमारे पास d u by d x। D y by d v कितना आ जाएगा, three v square plus eight v, और d v by d u कितना आ जाएगा, थ्री, और d u by d x कितना आ जाएगा, नाइन। मीन्स ये बन जाएगा आपका twenty seven three three u plus one whole square plus eight three u plus one. यहाँ पे भी वैल्यू पुट कर सकते हैं, twenty seven three Three nine x plus one plus one square plus eight three nine x plus one plus one, ये आपका सिंप्लीफाई करके x की फॉर्म में आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल, आगे कैलकुलेशन का काम है, हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है बिल्कुल इसी के जैसा है, वो आप लोग अपने आप देख लेना, कोई दिक्कत नहीं आने वाली उसमें। क्वेश्चन नंबर सिक्स मैं एक बार करके दिखा रही हूँ, वो क्या है, x plus root x square plus a square raise to the power n, इसको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। अब हमने ये क्या मान लिया कि y हमारा इसके इक्वल है और हमने u क्या एज्यूम कर लिया, u हमारा है x plus root x square plus a square, तो y हमारा क्या बन जाएगा, u raise to the power n। D y by d x कैसे निकलेगा, d y by d u into d u by d x. D y by d u हमारे पास क्या आ जाएगा, n u n minus one, और d u by d x क्या बन जाएगा हमारे पास, one plus one by two root x square plus a square और साथ में इसका डेरिवेटिव टू एक्स। ठीक है, अब सारी वैल्यूज पुट कर देते हैं। एन यू हमारे पास क्या चल रहा है, x plus root x square plus a square, और ये टू कॉमन आ जाएगा, इस टू से टू कैंसिल, हमारे पास ये बचेगा x square plus a square plus x divide by x square plus a square. इसकी भी पावर कितनी चल रही थी, एन माइनस वन। जब ये कंबाइन होगा हमारे पास क्या आएगा, n x plus root x square plus a square, n minus one power यहाँ, वन पावर यहाँ है, तो ये एन बन जाएगा by root x square plus a square. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। इसी के जैसा अब हमारे पास है question number seven. Seventh question में आपको d y by d x निकालना है। वाई हमें क्या दिया हुआ है, two x plus three whole square plus eight cube. D y by d x निकालना है। हम यू क्या मान लेते हैं, two x plus three whole square plus eight, और हम इसमें भी इसको हम क्या मान लेते हैं, अगर आप इसको v नहीं भी मानना चाहते तो भी आपका सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, आप कर सकते हो ऐसे। टू एक्स प्लस थ्री को हमने v मान लिया तो हमारे पास y क्या बन जाएगा, You cube और u हमारे पास किसके इक्वल है? We square plus eight के। तो dy by D x हमारा कैसे निकलेगा? D y by d x is equals to पहले y किसका फ़ंक्शन है? U का। D y by d u, u किसका फ़ंक्शन है? V का। D u by d v, और v हमारे पास किसका फ़ंक्शन है? X का। D v by d x. क्या आ जाएगा हमारे पास यहाँ से? Three u square into d u by d v कितना बनेगा? टू we into two, तो ये क्या बन जाएगा? Twelve u square v, u की वैल्यू हमारे पास क्या है? टू एक्स प्लस थ्री का whole square plus eight square, direct यहाँ से पुट कर सकते हैं, इंटू we, we हमारे पास क्या है? टू एक्स प्लस थ्री। आगे बिल्कुल कैलकुलेशन करनी है, छोटी सी, सिंपल है, हो जाएगा। स्टूडेंट आज के लेक्चर में हम इतना ही करेंगे। इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक रहेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, उनमें हम थ्योरम के प्रूफ भी करेंगे और उन थ्योरम्स पे बेस्ड क्वेश्चंस भी करेंगे। जैसे नेक्स्ट लेक्चर में हम डार्बॉक्स थ्योरम और उस पे बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे, और उसके बाद जैसे आपकी आती जाएगी रोल्स थ्योरम आ जाएगी, उस पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाएँगे, लेग्रांजेस थ्योरम और उस पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाएँगे। आज के लिए इतना ही। अगर कोई भी डाउट हो तो आप क्लियर कर सकते हो। Thank you students.